हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। मैं सुमित शर्मा technoshyam चैनल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप भी एक यूट्यूबर हो, यूट्यूब पर वीडियो बनाते हो तो आपको पता होगा यूट्यूब पर वीडियो बनाने के लिए कितनी ज़्यादा मेहनत करनी होती है। और ऐसे में अगर आपकी बनी बनाई वीडियो को कोई कॉपी करके अपने चैनल पर अपलोड कर देता है, उस वीडियो को रिमूव कराने के लिए हमें उस चैनल को copyright strike देनी होगी। copyright strike kaise dete hain, आज के वीडियो में इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, हमें पता कैसे लगेगा कि हमारी वीडियो किसी दूसरे चैनल पर अपलोड हुई है या किसी ने हमारे कंटेंट को इस्तेमाल किया है। तो इसके लिए YouTube हमें एक फीचर प्रोवाइड करता है जिसका नाम है copyright match tool. तो जब आपको copyright match tool मिल जाता है तो अगर कोई भी आपके वीडियो को, आपके कंटेंट को YouTube के किसी भी चैनल पर अपलोड करेगा तो आपको पता लग जाएगा, सारी डिटेल copyright match tool में आपको दिखाई देगी। आपके वीडियो का कितना परसेंट हिस्सा, यानी 10%, 20% या 100% कितना पोर्शन उसने आपके वीडियो का यूज़ किया है वो भी आप जान सकते हो। इसके अलावा अगर आप उस वीडियो को हटवाना चाहो तो आप वहां से रिक्वेस्ट भेज सकते हो, copyright strike आप दे सकते हो। और अब सवाल ये उठता है कि copyright match tool हमें कब मिलता है और copyright match tool eligibility क्या है। तो यूट्यूब की गाइडलाइन के हिसाब से अगर आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है तो आपको अपने आप ही copyright match tool मिल जाएगा। और अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और आप चाहते हो अपने चैनल पर copyright match tool इनेबल करना, तो उसके लिए आपको ये वाला फॉर्म फिल करना है और यूट्यूब को भेज देना है। अगर आपको चेक करना है कि आपके YouTube channel पर copyright match tool मिला है या नहीं मिला है, तो उसे चेक करने के लिए पहले आपको अपने YouTube channel पर लॉगिन करना है और YouTube studio में जाना है। ये काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हो। मोबाइल फ़ोन पर आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, वहां पर आपको अपना YouTube channel login करना है डेस्कटॉप मोड में।
जब आप YouTube channel login कर लोगे इस तरह से आपको दिखाई देगा। और यहाँ पर अब हमें जाना है YouTube studio पर। यहाँ पर YouTube studio पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर YouTube studio open हो गया है। अब आप इस लेफ्ट साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा कॉपीराइट। कॉपीराइट का ये ऑप्शन आ रहा है, इसी पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही आप कॉपीराइट पर क्लिक करोगे इस तरह से आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देने लगेंगे। जैसे कि मेरे चैनल पर copyright match tool मुझे मिल चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हो ये दिखाई दे रहा है मैचेस, तो ये है इसका match tool. Copyright match tool हमें यहाँ पर मिल गया है। अगर आपको मैच टूल मिल चुका है तो यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन दिखने लगेगा मैचेस का। तो अब बात करते हैं copyright match tool होता क्या है। What is copyright match tool and how to use copyright match tool. हमें यहाँ पर मैचेस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम यहाँ मैचेस पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। ये जो मैच टूल है उसका फायदा यही है, हमें पता लग जाता है किसने हमारी वीडियो को इस्तेमाल किया है। यहाँ पर सारी वीडियोस की आप डिटेल देख सकते हो, बहुत सारी वीडियोस यहाँ पर हैं।
जो कि मेरी वीडियोस हैं और दूसरे लोगों ने उसको यूज़ किया हुआ है। एक मेरा ही चैनल है ट्रायंगल गेमर, मैंने अपनी ही एक वीडियो ट्रायंगल गेमर पर यूज़ की थी तो उसका भी यहाँ पर आ रखा है। तो यहाँ पर हमें क्या-क्या ऑप्शंस मिलते हैं वो भी आप देख लीजिए। यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलता है कॉन्टैक्ट चैनल का। जिस चैनल ने हमारी वीडियो को इस्तेमाल किया है आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो और उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो कि भाई हमारी वीडियो को हटा दो। इसके अलावा यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है फोल्डर का। फोल्डर का मतलब यह है कि आप इस वीडियो को आर्काइव में भेज सकते हो, आर्काइव में डाल सकते हो, यानी कोई भी आप इस पर एक्शन नहीं लेना चाहते फिलहाल तो आप इसे मूव टू आर्काइव कर सकते हो, तो वो यहाँ पर मैच टूल में दिखाई नहीं देगी। और यहाँ पर बीच में एक ऑप्शन आ रहा है रिक्वेस्ट वीडियो रिमूवल, यानी आप उसकी वीडियो को रिमूव कराने के लिए copyright strike या वीडियो को रिमूव करा सकते हो। तो उसके लिए हमें क्या-क्या ऑप्शन मिलते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये शो हो रहा है, मैं बाकी किसी दूसरे को यहाँ पर copyright strike नहीं देने वाला हूँ क्योंकि किसी का फालतू में दिक्कत हो जाएगी, तो मैं यहाँ पर किसी को भी copyright strike नहीं देने वाला हूँ। लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ अपने ही चैनल पर एक copyright strike देके मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके लिए यहाँ पर जो बीच वाला बटन है इसे हम दबा देंगे तो यहाँ पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। सबसे फर्स्ट नंबर पर आ रहा है वीडियोज रिक्वेस्टेड फॉर रिमूवल, यानी जिस वीडियो को आप रिमूव कराना चाहते हो वो वीडियो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। कोई भी वीडियो जो आपको लग रहा हो किसी ने इस्तेमाल की है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी ये वाली वीडियो ऐड हो रखी है, copyright match tool की वजह से ये ऑलरेडी ऐड हो रखी है, तो यहाँ पर हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, पहले से ही ये वीडियो हमारी यहाँ ऐड हो रखी है। इसके बाद सेकेंड नंबर पर आ रहा है कॉपीराइट ऑनर, तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो माई कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन और क्लाइंट। अगर आपका खुद का कंटेंट है तो आप यहाँ डाल सकते हो माई सेल्फ, तो मैं यहाँ पर माई सेल्फ पर इसे रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ ऑप्शन आ रहा है रिलेशनशिप टू कॉपीराइटेड कंटेंट, यानी आपका इससे क्या रिलेशन है, कंटेंट आपका अपना है, आपकी कंपनी का है, आपके क्लाइंट का है, किसका है, वो आपको यहाँ पर देना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ओनर, यानी ये मेरा अपना ही है। यहाँ पर मैंने लिख दिया ओनर और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम देना है, नेम ऑफ कॉपीराइट ओनर, यानी आपको अपना नाम दे देना है। तो नाम मैं यहाँ दे देता हूँ, अपने चैनल का नाम दे देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर दे दिया techno shyam. पूरी डिटेल आपको भर देनी है। अफेक्टेड पार्टी पर माई सेल्फ कर देना है। यहाँ हमने ऑनर कर दिया, यहाँ अपने चैनल का नाम दे दिया, यहाँ पर आपको इंडिया अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर देना है और यहाँ पर अपना फुल एड्रेस देना है। और ये देख रहे हो आप प्राइमरी ईमेल, यहाँ पर ऑलरेडी हमारी ईमेल आईडी अपने आप ही आ गई है और यहाँ पर आपको एक सेकेंडरी ईमेल आईडी दे देनी है जिस पर आप चाहते हो बात करना, मेल मंगाना। ओके, उसके बाद यहाँ आपको अपना सिटी दे देना है, यहाँ स्टेट दे देना है, यहाँ आपको अपना पिन कोड दे देना है। तो ये डिटेल हमारी सारी फिल हो गई, हमने पूरा फॉर्म यहाँ पर फिल कर दिया है। थर्ड पॉइंट पर आप देखोगे तो यहाँ ऑप्शन आ रहा है रिमूवल ऑप्शंस एंड एग्रीमेंट्स। आपने जैसे यहाँ पर इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया तो उसको एक नोटिस चला जाएगा। अगर वो सात दिन के अंदर अंदर उस वीडियो को हटा देता है, रिमूव कर देता है, तो उसको copyright strike नहीं जाएगी। सात दिन तक वेट होगा, है ना। और अगर सात दिन के अंदर अंदर उसने उस वीडियो को नहीं हटाया तो अपने आप ही सात दिन के बाद copyright strike चली जाएगी। ये हो गया हमारा पहला ऑप्शन। और यहाँ पर दूसरा ऑप्शन आ रहा है स्टैंडर्ड रिक्वेस्ट रिमूवल नाउ, यानी इस ऑप्शन को अगर हम सिलेक्ट कर लेंगे तो तुरंत ही copyright strike उस चैनल को चली जाएगी। मान लीजिए हम इसे सिलेक्ट कर लेते हैं स्टैंडर्ड को, मैंने मान लीजिए इसे सिलेक्ट कर लिया, ओके। तो यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर लीगल एग्रीमेंट्स दिए गए हैं, इन्हें हमें एक्सेप्ट करना होगा। जो बॉक्स है इसके आगे हमें टिक करना है। पहले आपको इन्हें पढ़ लेना है। इसमें कहा गया है कि अगर आप किसी को फेक copyright strike देते हो, यानी वो कंटेंट आपका अपना नहीं है, आप उसके ऑनर नहीं हो और आप किसी को copyright strike भेज देते हो तो आपका चैनल भी टर्मिनेट हो सकता है। ये सब हमें एक्सेप्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पर टिक कर देता हूँ, इसे भी कर देता हूँ, इसे भी और इसे भी। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है सिग्नेचर। तो सिग्नेचर की जगह पर आपको अपना नाम लिख देना है, जिस पूरा नाम देना है जो आपके आधार कार्ड या पैन कार्ड पर है, वो पूरा नाम आपको यहाँ पर दे देना है। तो अब हमारी सारी डिटेल कंप्लीट हो गई है और जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करोगे copyright strike लग जाएगी उस चैनल पर। तो हमने यहाँ पर copyright strike सेंड कर दी है। अब आपके पास आपकी ईमेल आईडी पर मेल आ जाएगी यूट्यूब की तरफ से। तो यहाँ पर रिमूवल रिक्वेस्ट में हम देखेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो रिमूवल रिक्वेस्ट पर हम क्लिक करेंगे तो जो रिक्वेस्ट आपने भेज रखी है वो यहाँ पर दिखेंगी।
तो आप देख
हमने अभी इसको copyright strike भेजा है तो वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अभी आप देखोगे इसका स्टेटस, रिक्वेस्ट स्टेटस, तो ये आ रहा है इन प्रोग्रेस अंडर रिव्यू। अभी ये अंडर रिव्यू में है। तो जैसे ही आपकी रिक्वेस्ट कंप्लीट हो जाएगी यहाँ पर ये ग्रीन कलर का हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने जो copyright strike भेजी थी वो यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। अभी कुछ देर पहले यहाँ पर स्टेटस दिखा रहा था अंडर रिव्यू, लेकिन अब यहाँ पर आ रहा है रिजॉल्व्ड और ग्रीन कलर का यहाँ पर सिंबल दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है हमारी copyright strike रिक्वेस्ट थी वो कंप्लीट हो गई है। यहाँ पर एरो का बटन है, इस पर आप क्लिक करके बाकी डिटेल देख सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ आ रहा है वीडियो हैज बीन रिमूव्ड, यानी वो वीडियो उस चैनल से डिलीट कर दी है यूट्यूब ने।
लेकिन अब सवाल ये उठता है, मान लीजिए हमें copyright match tool नहीं मिला है, क्या हम फिर भी copyright strike किसी को दे सकते हैं? हाँ जी, बिल्कुल आप दे सकते हो। अगर आपके चैनल पर copyright match tool नहीं मिला है फिर भी आप यहाँ पर कॉपीराइट पर क्लिक करोगे।
देगा आपको केवल यहाँ पर रिमूवल रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर मान लो आपको कहीं से पता लगता है कि आपके वीडियो को किसी ने इस्तेमाल किया है, आप उसे copyright strike देना चाहते हो, तो उसके लिए अब आपको यहाँ एक ऑप्शन है आप इस साइड देख सकते हो, यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है न्यू रिमूवल रिक्वेस्ट। तो जैसे ही आप न्यू रिमूवल रिक्वेस्ट पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देने लगेगा। पहला ऑप्शन आ रहा है वीडियोज़ रिक्वेस्टेड फॉर रिमूवल। यहाँ से आप उस वीडियो को ऐड कर सकते हो जो आपको रिमूव करवाना है। उसके बाद सारा ऑप्शन जो नीचे आप देख रहे हो सारे वही ऑप्शन नीचे आ जाएंगे जो कि मैंने अभी आपको बताया था कि कैसे हम copyright strike भेजते हैं। इसी
तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से किसी भी चैनल को copyright strike दे सकते हो, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, कभी भी फेक copyright strike नहीं देनी है। अगर आपका जेन्युइन कंटेंट है, अगर आपका रियल कंटेंट है और किसी दूसरे ने यूज़ किया है तभी आपको copyright strike देनी है। अगर आपने फेक copyright strike दी तो उससे आपका चैनल भी टर्मिनेट हो सकता है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।